लाइट कैमरा एक्शन, उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन और फिर होती है फिल्म तैयार। तो आज के वीडियो में मैं बताने वाला हूं आपको ए टू जेड इक्विपमेंट जो भी यूज होते हैं प्री प्रोडक्शन में, प्रोडक्शन में या पोस्ट प्रोडक्शन में। Hello friends, welcome to Filmy Funday, Join Films Academy, the practical film school. मैं हूं आपका अपना वीरेंद्र राठौर और आप देख रहे हैं बॉलीवुड का Google Join Films YouTube channel. Bollywood का Google Join Films YouTube channel को इसलिए कहते हैं क्योंकि आपके मन में जो भी सवाल है बॉलीवुड में करियर बनाने को लेकर, बस आपको टाइप करना है यूट्यूब के सर्च बार में जाके, साथ में Joinfilms लिखना है, आपको आंसर के रूप में तीन हज़ार से ज़्यादा वीडियो मिल जाएंगे। टेक्निकल हो, क्रिएटिव हो, एक्टर के लिए हो, सिंगर के लिए हो, राइटर के लिए हो, director के लिए, सबके लिए वीडियो यहाँ पर अवेलेबल है। और ज़्यादा सीखना चाहते हैं तो Joinfilms App को डाउनलोड कीजिएगा। तो आज के वीडियो में स्क्रिप्ट राइटिंग सॉफ्टवेयर से लेकर camera, lens, jib, dolly, clapboard, boom mic, editing, colour grading, VFX software जैसी कई चीज़ों के बारे में हम डिटेल में समझेंगे। आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। As an actor, writer, director आपकी जो समझ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। आप फिल्म इंडस्ट्री को और ज़्यादा करीब से जान पाएंगे। इतने सारे इक्विपमेंट हैं कि अगर आप इनके बारे में जानकर समझ सकते हैं कि filmmaking कितनी टेक्निकल, कितनी जटिल और मेहनत भरी प्रोसेस होती है। इस वीडियो में न सिर्फ आप इक्विपमेंट के बारे में जानेंगे बल्कि filmmaking के प्रोसेस को भी समझेंगे। किसी भी फिल्म के बजट के हिसाब से उस फिल्म के यूज होने वाले इक्विपमेंट की लिस्ट बनाई जाती है। अगर कोई शॉर्ट फिल्म बना रहे हैं तो इक्विपमेंट उस बजट के हिसाब से चुने जाएंगे और फीचर फिल्म है तो उसके बजट के हिसाब से। किसी भी फिल्म का बनाने का जो फर्स्ट स्टेप होता है वो होता है स्क्रिप्ट। तो स्क्रिप्ट राइटिंग के लिए आपको एक सॉफ्टवेयर की ज़रूरत होती है। वो होते हैं फाइनल ड्राफ्ट, फेड इन, सेल्टेक्स जैसे कई सॉफ्टवेयर हैं जिन पर आप स्क्रिप्ट लिख सकते हैं। अगला स्टेप है प्री प्रोडक्शन। स्क्रिप्ट फाइनल होने के बाद director स्टोरी बोर्ड आर्टिस्ट के साथ मिलकर स्टोरी बनाता है। जिन्हें पता नहीं कि स्टोरी बोर्ड क्या होता है उन्हें बता दूं कि जिस प्रकार किसी घर को बनाने से पहले उसका ब्लूप्रिंट तैयार किया जाता है, उसका नक्शा बनाया जाता है, फिर घर का निर्माण शुरू होता है, उसी प्रकार किसी भी फिल्म को बनाने से पहले उसका स्टोरी बोर्ड बनाया जाता है। शूटिंग से पहले स्टोरी बोर्ड में सीन का पूरा sequence, drawing, sketches, reference images और फोटोग्राफ के द्वारा बना दिया जाता है, जैसे कि आप कॉमिक्स बुक में देखते हैं। तो स्टोरी बोर्ड बनाने के लिए आजकल कुछ सॉफ्टवेयर भी हैं, जैसे कि studio binder, camera story board, movie storm आदि। स्क्रिप्ट और स्टोरी बोर्ड तैयार होने के बाद हम प्रोडक्शन के प्रोसेस में जा सकते हैं। प्रोडक्शन में किस तरह के इक्विपमेंट यूज होते हैं अब उस बारे में बात करते हैं। पहला है कैमरा। फिल्म कैमरा कई तरह के होते हैं। डीओपी director अपने बजट के हिसाब से इसका चुनाव करते हैं, जैसे Arri Alexa, Blackmagic U R S A, Canon Cinema E O S, Panavision Genesis, Red Epic, ऐसे बहुत से ब्रांड हैं। ये सभी कैमरा काफ़ी कॉस्टली होते हैं। अगर आप अपनी शॉर्ट फिल्म बनाना चाहते हैं तो आप सोनी अल्फा, कैनन फाइव डी जैसे कैमरे का यूज़ भी कर सकते हैं। कैमरा इक्विपमेंट्स, सिर्फ कैमरे से फिल्म के सभी शॉट को शूट करना संभव नहीं है।
अलग-अलग शॉट को शूट करने के लिए अलग-अलग टूल्स की आवश्यकता होती है। जैसे फिल्म के क्लोजअप शॉट को शूट करने के लिए अलग लेंस की आवश्यकता होती है, वहीं वाइड शॉट को शूट करने के लिए अलग लेंसेज की ज़रूरत पड़ती है। वहीं अगर कोई शॉट में मूवमेंट है तो उसके लिए डॉली, स्लाइडर, जिब या ट्रैक ट्रॉली की ज़रूरत पड़ती है। तो कैमरा इक्विपमेंट में किन-किन इक्विपमेंट की ज़रूरत होती है इसको भी डिटेल में समझ लेते हैं। पहला है लेंसेज। कैमरा का लेंस काफ़ी इंपॉर्टेंट इक्विपमेंट है। फिल्मों के लेंस अलग-अलग होते हैं जिन्हें हम सिने लेंस भी कहते हैं। ये जनरली फिल्म फोकस लेंथ के होते हैं और मैनुअल फोकस होता है। फिश आई, मैक्रो लेंस के अलावा 12 M M, twenty four M M, thirty five M M, fifty M M, eighty five M M के कुछ इंपॉर्टेंट लेंस होते हैं जिन्हें filmmaking में यूज़ किया जाता है। अलग-अलग शॉट को शूट करने के लिए अलग-अलग लेंस की ज़रूरत होती है। इस पर मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया, आप वो देख सकते हैं। ट्राइपॉड, ट्राइपॉड का इस्तेमाल कैमरा को स्टेबल करने के लिए किया जाता है। इसके अलावा पैन शॉट और टिल्ट शॉट के लिए भी ट्राइपॉड का यूज़ किया जाता है। डॉली, फिल्म में स्मूथ हॉरिजॉन्टल मूवमेंट के लिए डॉली की ज़रूरत होती है। अभी आप जो सीन देख रहे हैं वो डॉली की मदद से ही शूट किया गया है। पेडेस्टल, इसका यूज़ पेडेस्टल मूवमेंट के लिए किया जाता है। जैसा कि आप इस इमेज में देख रहे हैं, पूरा कैमरा किसी पेडेस्टल पर ऊपर से नीचे या नीचे से ऊपर मूव होता है। स्लाइडर, स्लाइडिंग मूवमेंट के लिए स्लाइडर का इस्तेमाल किया जाता है। अगर आप इंडी filmmaker हैं और सिनेमेटिक सीन शूट करना चाहते हैं तो स्लाइडर की मदद से कम बजट में आप बहुत बेहतरीन तरीके से कर सकते हैं। क्रेन और जिब, क्रेन और जिब में कैमरा किसी क्रेन या जिब में माउंट होता है। इसकी मदद से कैमरा ज़मीन से काफ़ी ऊपर तक ले जा सकते हैं, जिससे काफ़ी लोकेशन को दिखा सकते हैं। क्रेन और जिब की मदद से establish shot, high angle shot, बड़ा ही शॉट लिए जाते हैं। जब भी किसी क्राउड को दिखाना चाहते हैं तो क्रेन या जिब का यूज़ किया ही जाता है। Steady cam, floating cam, steady cam की मदद से कैमरा सभी डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। आजकल की फिल्मों में स्टडी कैम का इस्तेमाल बहुत होता है। इससे स्मूथ शॉट के साथ-साथ अलग-अलग शॉट की वैरायटी भी मिल जाती है। इसमें किसी सब्जेक्ट को ट्रैक कर सकते हैं, कैरेक्टर को फॉलो भी कर सकते हैं। स्टोरेज, कई लोगों का ध्यान स्टोरेज के बजट पर नहीं जाता है, लेकिन जब आप एक फुल लेंथ फिल्म शूट कर रहे हो तो हज़ारों जीबी का डेटा होता है, तो उसके लिए कई हार्ड डिस्क की ज़रूरत होती है। इसके अलावा पूरे डाटा का बैकअप भी किया जाता है। कैमरा इक्विपमेंट के बाद आते हैं साउंड इक्विपमेंट्स पे। जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि साउंड या ऑडियो वीडियो से ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो फिल्म में डायलॉग रिकॉर्ड करने के लिए लेपल माइक, बूम माइक आदि की ज़रूरत होती है। इसके अलावा साउंड रिकॉर्डर की भी ज़रूरत पड़ती है। फिल्म लाइट, फिल्म को शूट करने के लिए कैमरा के साथ साथ अच्छी लाइट का होना बहुत ज़रूरी है। लाइट की हेल्प से किसी भी सिंपल सीन को बहुत सिनेमेटिक बना सकते हैं। इसके अलावा अगर दिन में शूटिंग हो रही है लेकिन सीन नाइट का है तो लाइटिंग की मदद से नाइट का फील क्रिएट किया जा सकता है, और अगर रात में शूट हो रहा है तो दिन का माहौल या लाइट क्रिएट की जा सकती है। फिल्म लाइटिंग पर भी मैंने डिटेल वीडियो बनाए हैं, उन्हें जरूर देखिएगा ताकि आप अच्छे से सीख पाएं। क्लैपर बोर्ड, अगर ऑडियो और वीडियो दो अलग-अलग डिवाइस में रिकॉर्ड हो रहे हैं तो दोनों को सिंक करने के लिए क्लैपर बोर्ड की जरूरत होती है। इसके अलावा इस पर सीन नंबर, शॉट नंबर भी लिखा जाता है, जिसकी मदद से एडिटिंग में आसानी हो जाती है। इसके अलावा मेकअप किट की जरूरत होती है। फिल्म में मेकअप सिर्फ एक्टर्स को अच्छा दिखाने के लिए नहीं होता, बल्कि किसी एक्टर को उसके कैरेक्टर की तरह ढालने के लिए भी होता है। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है प्रोस्थेटिक मेकअप। मैंने इस पर डिटेल वीडियो बनाया, उसको ज़रूर देखिएगा। इन सब चीज़ों के अलावा और भी चीज़ें हैं जिनका यूज़ प्रोडक्शन में किया जाता है, वो सब स्क्रिप्ट और फिल्म की कहानी पर डिपेंड करता है। वीएफएक्स वाले सीन करना है तो उसके लिए क्रोमा स्क्रीन ज़रूरी है। जब फिल्म शूट हो जाती है तो एडिटिंग के लिए चली जाती है, मतलब कि पोस्ट प्रोडक्शन के लिए। उसमें भी बहुत सारे इक्विपमेंट की ज़रूरत पड़ती है, उस पर भी डिटेल में बात करते हैं। लेकिन अगर आप filmmaking ऑनलाइन या ऑफलाइन सीखना चाहते हैं तो Joinfilms की सपोर्ट टीम को कॉल कर सकते हैं। स्क्रीन पर मैंने नंबर शेयर किया हुआ है, आप वहां पे कॉल करके पता कर सकते हैं कि नेक्स्ट बैच कब से शुरू हो रहा है। ऑनलाइन या ऑफलाइन जो भी आप सीखना चाहते हैं वो सीख सकते हैं। तो पोस्ट प्रोडक्शन में किन किन इक्विपमेंट की जरूरत पड़ती है, अब उस पर बात करते हैं। पोस्ट प्रोडक्शन में फिल्म की editing, colour grading, dubbing, sound, background music, foley आदि का काम किया जाता है। अगर कुछ वीएफएक्स का इस्तेमाल करना हो तो वो भी पोस्ट प्रोडक्शन में ही होता है। एडिटिंग सॉफ्टवेयर, फिल्म को एडिट करने के लिए फिल्म एडिटिंग सॉफ्टवेयर और कंप्यूटर की आवश्यकता होती है। मार्केट में कई सारे फिल्म एडिटिंग सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं। Adobe Premiere Pro, Final Cut Pro X, इन दोनों सॉफ्टवेयर को सबसे ज़्यादा यूज़ किया जाता है फिल्म की एडिटिंग के लिए। कलर ग्रेडिंग सॉफ्टवेयर, फिल्म को रॉ पर शूट किया जाता है और पोस्ट में उसकी कलर ग्रेडिंग की जाती है। इस प्रोसेस में वीडियो की brightness, highlight, contrast, saturation, black level, white point, ये सभी को कंट्रोल किया जाता है। इसके बाद उस वीडियो को एक प्रॉपर लुक दिया जाता है जिसे हम फिल्म लुक बोलते हैं। फिल्म की थीम, जोनर, कहानी के इमोशन के हिसाब से फिल्मों को लुक दिया जाता है। ये सब काम करने के लिए कई तरह के सॉफ्टवेयर मार्केट में अवेलेबल हैं, जैसे कि DaVinci Resolve, Final Cut Pro X, Adobe Premiere Pro जैसे बहुत ही अच्छे फेमस सॉफ्टवेयर हैं। अगर फिल्म में वीएफएक्स का काम है तो उसे एडिट करने के लिए विजुअल इफेक्ट यानी कि वीएफएक्स सॉफ्टवेयर की मदद ली जाती है, जो कि है माया, आफ्टर इफेक्ट, न्यूक और भी कई सॉफ्टवेयर इस तरह के अवेलेबल हैं। वीएफएक्स पर मैंने कई वीडियो बनाए जिन्हें आपने बहुत पसंद किया है। अगर किसी ने नहीं देखे तो वीडियो जरूर देखिए, आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब बात करते हैं साउंड की। फिल्म में कई तरह का साउंड का इस्तेमाल होता है। एक साउंड तो फिल्म के सेट पर ही रिकॉर्ड होती है जिसके अंदर डायलॉग होता है। वैसे कई बार डायलॉग को बाद में स्टूडियो में डब भी किया जाता है। इसके अलावा भी कई साउंड होते हैं जैसे कि sound effects, background music, foley etcetera. इन सभी साउंड को मिक्स करने के लिए साउंड डिजाइनर डाउस का इस्तेमाल करते हैं। इस सॉफ्टवेयर की मदद से साउंड को मिक्स किया जाता है। Digital audio workstation DAW, Adobe Audition, Logic Pro X, इस तरह के कुछ सॉफ्टवेयर अवेलेबल हैं। तो प्री प्रोडक्शन, उसके बाद लाइट, कैमरा, एक्शन और उसके बाद पोस्ट प्रोडक्शन में किन किन इक्विपमेंट की जरूरत पड़ती है, ये आज के मैंने डिटेल वीडियो में बताया आपको। आपको ये वीडियो कैसा लगा, टेक्निकल वीडियो आप और किस तरह के देखना चाहते हैं, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये जो मेहनत थी वो कैसी लगी, ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, लाइक करके बताइएगा और चैनल से पहली बार जुड़ें तो सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कीजिएगा ताकि सारे वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। अगले वीडियो में फिर से मिलता हूं, तब तक के लिए देखते रहिए, सीखते रहिए, जमे रहिए। All the very best.
I can, I will join films someday. मन में है विश्वास, पूरा है विश्वास, हम करेंगे Joinfilms एक दिन।